नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई ने सलमान खान के खिलाफ फिर से आग उगली है। उसने जेल में बैठकर टीवी चैनल को दिए एक इंटरव्यू में सलमान खान को धमकी दी है। लॉरेंस का कहना है कि उसके मंसूबे सलमान के खिलाफ सही नहीं हैं। लॉरेंस ने कहा कि जिस दिन सलमान की सिक्योरिटी हटी वो उनके जीवन का अंतिम दिन होगा। लॉरेंस ने दो दिन पहले एक न्यूज़ चैनल को जेल में रहते हुए इंटरव्यू दिया था। तब भी उसने सलमान को धमकी दी थी कि इस बार उसने सीधे तौर पर सलमान को जान से मारने की धमकी दे दी है। उसने कहा, सलमान खान का अहंकार रावण से भी ज्यादा है। सिद्धू मूसेवाला भी इतना ही अहंकारी था। मेरा बचपन से बस एक ही गोल है और वो है सलमान खान को मारना। लॉरेंस का कहना है कि जब वो चार पांच साल का था तभी सलमान ने शिकार खेलते वक्त बिश्नोई समाज के लिए पूजे जाने वाले काले हिरण को मार दिया था और तभी से उसके मन में सलमान के प्रति गुस्सा है। लॉरेंस बिश्नोई ने कहा, सलमान खान ने हमारे समाज को बहुत नीचा दिखाया है। हम उनका अहंकार तोड़ेंगे। हमारे समाज में जीव जंतुओं और पेड़ पौधों को भी पूजा जाता है। हम चाहते हैं कि सलमान हमारे समाज के सामने आकर माफी मांगे। राजस्थान में हमारे समाज का मंदिर है, उनके सामने जाकर सलमान माफी मांगे। अगर समाज के लोगों ने उन्हें माफ कर दिया तो फिर मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लॉरेंस बिश्नोई से धमकी मिलने के बाद सलमान की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। उन्होंने महाराष्ट्र सरकार की तरफ से वाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा मिली हुई है। जून दो हज़ार बाईस में सलमान और उनके पिता सलीम खान को धमकी भरा लेटर मिला था, जिसमें लिखा था कि जो हाल सिद्धू मूसेवाला का हुआ है वही हाल सलमान खान भी करेंगे। सलमान के पास पहले महाराष्ट्र पुलिस के जवान रहते थे, लेकिन धमकी मिलने के बाद उन्हें वाई प्लस कैटेगरी की सुरक्षा मिली है। इस सुरक्षा घेरे में सलमान के साथ ग्यारह जवान हर समय साथ रहते हैं। इसमें एक या दो कमांडो और दो पीएसओ भी शामिल होते हैं। सलमान की गाड़ी के आगे और पीछे एस्कॉर्ट करने के लिए दो गाड़ियां हमेशा रहती है। इसके साथ साथ सलमान की गाड़ी भी पूरी तरह बुलेट प्रूफ है। रिपोर्ट्स की माने तो सलमान खान ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग के दौरान राजस्थान के जंगलों में काले हिरण का शिकार किया था। सलमान के अलावा सैफ अली खान, सोनाली बेंद्रे, तब्बू और नीलम कोठारी पर भी आरोप लगे थे। बिश्नोई समाज ने तब सलमान के खिलाफ शिकायत भी दर्ज कराई थी। सलमान को इसके लिए जोधपुर कोर्ट ने पांच साल की सजा भी सुनाई थी। हालांकि बाद में उन्हें इस मामले में बेल मिल गई थी।
लॉरेंस बिश्नोई पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और हिमाचल प्रदेश की सबसे खतरनाक गैंग्स का लीडर है। वो अपनी गैंग का संचालन अमूमन जेल से ही करता है। उसके पास महंगी पिस्तौल और बंदूकों का जखीरा भी है। पंद्रह साल पहले अपने कॉलेज में हवाई फायरिंग करके वो अपना रुतबा कायम कर चुका है। लॉरेंस जेल में अमूमन विदेशी सिम काम में लेकर सारे मैसेज व्हाट्सएप के जरिए भेजता है। उसके पिता लविंद्र कुमार पंजाब पुलिस के कांस्टेबल के पद पर रह चुके हैं। वो सलमान खान को उड़ाने की धमकी देकर सबसे पहले चर्चा में आया था। वो 2014 से ही जेल में बंद है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।